नमस्कार साथियो आज हम बात करेंगे गंबीर मुद्दे पे अगर आप इंटरेस्टेड हैं खास तोर से विरोपियन कंट्री या फस्सिम कंट्री या कोई भी एक्सवाइजेड कंट्री जिसमें आप जाना चाते हैं जिस कंट्री में आपका जाने का सपना है अब जाने के यह नहीं का लिए रहता lub तो आपको कही नहीं किसी लोगों से करना पड़ता है क्यूंगी जो अच्छ प समझ रहे हो बात को लेकिन आप लोग मरने के बाद मेरे पास तक पहुंचते हैं कुछ लोगों मेरा मेसेज आता है कि 500 रुपे भी वो लोग नहीं देना साथ है आपको लगता है कि असो का लल भी तो लूट लेगा हमें बरबाद कर देगा 500 रुपे लेके ऐसा सब लोगों के साथ अमुमन होता है जी हाँ वो इसलिए कि आप लोग वोटसप के दोरा मेरे को डोकुमेंट बेजते हैं अलागि मुझे आफीस नहीं देते लेकिन मुझे तो पता लगता है ये ने कि आपके डोकुमेंट की स्थिति क्या है लेकिन आप 500 रुपे खर्च नहीं करना चाते वो आपकी मर्जी है ठीक है अच्छी बात है लेकिन देखिए मैंने एक बुक आपको हर बार काफी सारे टाइम से वीडियो में बता भी रहाँ कि भाई ये जो बुक है ना इस बुक को मैंने मेरे हाथों से लिखा है दस बारा साल का जो मैंने प्रेक्टिकल अनुबव किया है लाखों रुपे का नुक्सान उठा के अजेंटों को जेल में डलवाने के बात मैंने ये बुक लिखी है जो आने वाले अभी जो दूसरा मेरा चेनल है इस बाते हैं इसको बोलते हैं न कि अधाम खाये अकल नहीं आती दख्ये खाये अकल आती है जिन्दगी में बहुत सारे दख्ये खाये हैं सब कुछ होने के बाद में तो ये बुक मेरा अन्बव मैंने आप लोगों साथ शेयर किया है अगर आप इंटेस्टेड हैं विदेश से रिलेटेड तो इसमें 41 पोइंट मैंने ऐसे नोट किये हैं जो आपको होने वाली समस्याओं से बचाएंगे जी हाँ ये 320 पन्नों की बुक है बाई कोई फॉर्मल्टी वाली नहीं है ये मेरा आप देख सकते हैं फोटू है पिछे भी मेरा फोटू है इसमें ये बुक आप लोगों के लिए मैंने लिखी है अगर आप इंटेस्टेड हैं तो इसको पहले मैं आपको बता देता हूँ क इसमें कौन-कौन से पॉइंट मैंने नोट की हैं आप देख लिजिए स्क्रीन के अंदर विशे वीमरेंड में बात करें रूपरे का परस्तावना हो जाती है उसके बाद जोब के लिए विदेश क्यों जाते हैं विदेश में इन जोबों में कितनी अच्छी छेली मिलती है जोब फ्रोड से कैसे बतें ओफर लेटर चेक कैसे करें विजा चेक कैसे करें विदेश में फंसने पे क्या करें विजे कितने परकार के होते हैं सस्ती टिकट कैसे बनवाएं विजा कैसे प्राप्त करें किसी विदेश का विजा में कौन-कौन से डोकोमेंट लगते हैं पा प्लाई कहां से करें विदेश से कितना गोल्ड आप ला सकते हैं अजेंट से पैसा और पासपोर्ट अगर आपके फंस गए तो कैसे निखालें क्या विजिट टू वर्क पर्मिट में जाना चीए लोग विजिट में भेज देते से क्या हिल्प करेगी आप की जोब के लिए किस देश में आपको जाना चीए विदेश पहले क्या तैयारी करने चीए इंडियन ठुपे का बाव करेंसी में कितना बनता है विदेशी करेंशी की भारतीय रुपे की मुकाबले वेल्यू क्या है गोल्ड प्राइज विदेशों में कितना होता है पी सी सी क्या होती है पास्पोर्ट खोजाने पे क्या करें विदेश में खो यहां इंडिया में एक ही बात है गम का मेडिकल एड्रस इंडिया में कहां कहां government authorized medical address है इंडिया में विदेश MBC का पता कहां है विरोपियन देशों के medical कैसे होते हैं उनका कितना charge होता है और क्या उनका address है कतर QEC medical or charges भारत में manpower office जी हाँ ये 48 मैंने point इसमें भाई नोट किये हैं जो जितने मेरे फास information दी share कर दी अगर आप interested हैं तो भाई ये book आपको live time guarantee के साथ बचाएगी अगर आपने इसको पढ़ लिया और इसके इसाफ से आपने follow कर लिया तो जी हां आपके काफी लोगों के लाकों रुपे लगते हैं भाई कम से कम मान लो medical से तो सुरुआत हो जाती है चार-पांच जार्शे आपकी सुरुआत होके वो 50-70,000 तक पहुंच जाती है लाकों में भी पहुंच जाती है इस book को पढ़ने का मतलब ये आपको guarantee ले लेगी आपकी कि आपको ठगी नहीं होगी क्योंकि ये जो list है ना में पार ओफिसों की है government authorized manpower government authorized medical center European country के नाम से सबसे ज़्यादा आपको ठगा जाता है उसमें ये बताया गया है कि Canada के medical कहां कहां होते हैं इंडिया में विरोपिय देशों के medical कहां होते हैं कैसे होते हैं Malaysia के या फिर और भी Gulf देशों के medical कहां होते हैं